kannauj में दबंगों ने घर के बाहर कई राउंड फायरिंग कर दहशत मचाई है। इसके बाद में पीड़ित परिवार पर लाठी डंडों से हमला करने की कोशिश भी की गई। एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, वीडियो वायरल होने के बाद में पुलिस ने 3 आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया। ये घटना सदर कोतवाली क्षेत्र के इसवापुर गांव की है। दरअसल पीड़ित मनोज कुमार घर से ट्रैक्टर निकाल रहा था और इसी दौरान ट्रैक्टर का पिछला हिस्सा आरोपी बांकेलाल के घर से टकरा गया। इसी मामले पर विवाद काफी बढ़ गया।
तत्काल मौके पे जैसे कोतवाली kannauj police को सूचना हुई, चौकी प्रभारी मनीमऊ मौके पर गए पूरी फोर्स के साथ। इसमें उन्होंने वहां से अभी तक 3 लोगों को गिरफ्तार किया गया है, बांकेलाल, भोलू और चेतन राम। और इनके पास से जो है 315 बोर के 2 तमंचे, 4 जिंदा कारतूस, 2 खोखे और एक फरसा बरामद हुआ है। इसमें जो अन्य लोग घटना में शामिल हैं उनकी गिरफ्तारी के लिए पुलिस दबिश दे रही है।
बरेली से बड़ी खबर है, जहां पर आईएमसी प्रमुख तौकीर रजा को धमकी दी गई है। सोशल मीडिया पर जान से मारने की धमकी मिली है। समर्थकों ने सदर कोतवाली में एफआईआर दर्ज कराई है, केस दर्ज कर जांच में जुटी है पुलिस। तो एक बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, तौकीर रजा को धमकी दी गई है जान से मारने की और सोशल मीडिया के जरिए ये धमकी दी गई, जिसके तहत अब पुलिस ने एफआईआर भी दर्ज कर ली है और पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल की जा रही है। और बदायूं से एक बड़ी खबर मिल रही है, जहां पर बीएसए आनंद शर्मा ने अनोखा आदेश जारी कर दिया है। शराबी शिक्षकों की पत्नी की शिकायतों पर बीएसए ने आदेश जारी किया है। बीएसए ने शराब के सेवन में ज्यादा वेतन खर्च करने वाले शिक्षकों की आधी सैलरी उनकी पत्नी के खाते में भेजने का आदेश दिया। बीएसए ने संबंधित बैंकों को इस बात को लेकर निर्देश भी दिया है। शराबी शिक्षकों को वेतन मिलने की सूचना उनकी पत्नियों को भी मैसेज भेजकर देने की बात कही गई। चित्रकूट में घर से ड्यूटी के लिए निकली नर्स के साथ में गैंगरेप मामले में 4 अज्ञात लोगों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। घटना के बाद में पुलिस की कई टीमें आरोपियों की तलाश में जुटी रहीं और वहीं सपा एसपी चित्रकूट देर रात तक घटनास्थल पर भी पहुंचे और घर से ड्यूटी पर निकली नर्स के साथ में गैंगरेप की घटना सामने आई है। नर्स के हाथ पैर बांधकर रेलवे ट्रैक किनारे पर फेंका गया था। सूचना के बाद में पहुंची पुलिस ने पीड़ित को अस्पताल में भर्ती कराया। मामला बरगढ़ थाना क्षेत्र का है।
जानकारी करने पर ज्ञात हुआ कि महिला प्राइवेट अस्पताल में ही नौकरी करती है। 9:30 बजे के आसपास अपने घर से निकली थी साइकिल से। जैसा उसने बताया था उस समय पूछताछ में कि 3 लड़के खड़े थे और जब वो आगे बढ़ी तो पीछे से उसे एक पत्थर लगा, जिसके बाद वो बेहोश हो गई। जब होश आया तो उसके हाथ बंधे हुए थे, उसने इशारे से बुलाया ट्रैकमैन को और उसने हाथ खोले।
उन्नाव से खबर है जहां पर दुकान की छत गिरने से आसपास हड़कंप मच गया। मलबे में दबे दुकानदार को लोगों ने रेस्क्यू के जरिए निकाला। गंगाघाट कोतवाली क्षेत्र के राजधानी मार्ग की घटना बताई जा रही है। बांदा में एक शख्स को तालिबानी सजा दी गई। लाठी डंडों से उसकी बेरहमी से पिटाई की गई। इस दौरान पीड़ित रहम की भीख भी मांगता रहा, मगर किसी का दिल नहीं पसीजा। अब घटना के 10 दिन बाद पीड़ित ने अस्पताल में दम तोड़ दिया। ये घटना पैलानी थाना क्षेत्र की है। मृतक का नाम राम बालक है, जिसका अपनी पत्नी से विवाद चल रहा था। लिहाजा पत्नी मायके में रहा करती थी। इसी बीच उसका ससुराल में ही किसी दूसरी महिला से प्रेम प्रसंग हो गया। वो बच्चों से मिलने के बहाने ससुराल पहुंचा और अपनी प्रेमिका के पास में चला गया, जहां प्रेमिका के परिजनों ने उसे रंगे हाथों पकड़ लिया और उसकी बेरहमी से पिटाई कर दी। मृतक ने परिजनों ने सुमेरपुर थाने में तहरीर दी है और ये दो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं उस वक्त की जब मृतक को लाठी डंडों से पीटा गया था।
ये आया हुआ था किसी महिला से किसी बात को लेकर के गांव वालों को शक हुआ और शक के आधार पर उसके साथ मारपिटाई किए और मारपिटाई में उसको चोटें आई थी। उसके परिजनों के द्वारा उसको इलाज के लिए कानपुर ले जाया गया था, जहां पर उसकी 24 अक्टूबर को मृत्यु हो गई थी। अभी तक परिजनों के द्वारा किसी भी प्रकार की सूचना नहीं दी गई थी। आज उसके परिजन यहाँ थाना पैलानी में आए हुए हैं, उनसे तहरीर प्राप्त की गई है और इसमें अभियोग पंजीकृत किया गया है और जो भी इसमें जो मारपीट करने वाले हैं उनकी पहचान की जा रही है और शीघ्र ही उनकी गिरफ्तारी करके जो भी विधिक कार्रवाई इसमें की जा रही है।
आजमगढ़ में जमीन विवाद में दो पक्षों में जमकर मारपीट हो गई। इस घटना में 9 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हालांकि इलाज के दौरान एक शख्स की जान चली गई। मृतक की पहचान दीपू चौधरी के रूप में हुई है। ये मामला जमीन से जुड़ा हुआ है। सिंधारी थाना क्षेत्र की ये घटना है।
इसमें मुकदमा सिविल का मुकदमा एक इसमें चल रहा है। इन लोगों को पाबंदी पहले कराया गया दोनों पक्षों को, इसके बाद भी इनके बीच में झगड़ा इसमें हुआ है और पड़ोसी हैं, आप सामने सामने बगल बगल में ये लोग रहते हैं और बिल्कुल सामने का इनका पीस ऑफ लैंड वहाँ पर है।
बदायूं से खबर है जहां पर अलापुर चेयरमैन पति के समर्थकों ने न्यायिक मजिस्ट्रेट के सामने जमकर मारपीट की। चेयरमैन पति समेत 6 नामजद और साथ ही 10-15 अज्ञात पर मुकदमा दर्ज किया गया। आपको बता दें कि नगर पालिका अलापुर में हो रहे घोटाले की जांच के लिए दातागंज के न्यायिक मजिस्ट्रेट पहुंचे हुए थे, तभी ये मारपीट शुरू हो गई। दरअसल सभासदों ने अलापुर चेयरमैन की शिकायतें भी की थी। सभासदों की शिकायतों पर जिला प्रशासन से सुनाई न होने के बाद में सभासदों ने हाईकोर्ट की शरण ली।
अंबेडकर नगर में टिकट न मिलने से आहत बीजेपी नेता की तबीयत बिगड़ी है। बीजेपी नेता अवधेश द्विवेदी की तबीयत खराब होने के बाद में लखनऊ के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया। अवधेश द्विवेदी कटहरी विधानसभा उपचुनाव के लिए टिकट के प्रबल दावेदार माने जा रहे थे और कटहरी सीट से लगातार 2 बार चुनाव भी लड़ चुके हैं। दोनों ही बार मामूली वोटों से चुनाव हारे थे। उपचुनाव के लिए भाजपा ने धर्मराज निषाद पर दाव लगाया है। टिकट न मिलने के बाद से भाजपा से दूरी बनाए हुए थे। नामांकन कार्यक्रम में भी शामिल नहीं हुए थे।